हेलो फ्रेंड्स, देखिए कई लेडीज़ को स्लीवलेस ब्लाउज पहनना पसंद नहीं होता है और इतनी गर्मियों में फुल स्लीव्स के ब्लाउज पहने नहीं जाते, तो इस कंडीशन में आप हाफ स्लीव्स के ब्लाउज डिज़ाइन करवा सकती हैं। इस तरह के ब्लाउज दिखने में क्लासी भी होते हैं और गर्मियों में राहत भी देते हैं। तो आज मैं आपको कुछ इसी तरह के हाफ स्लीव्स ब्लाउज में डिज़ाइन बताऊंगी, जिसमें से आप अपने लिए डिज़ाइन चुनकर बनवा भी सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ आपको डिज़ाइन बताऊंगी बोट नेक में हाफ स्लीव्स लेकिन स्लीव्स में फ्रिल। ये डिज़ाइन मैं पहले भी बता चुकी हूँ, लेकिन ये इतना अभी ट्रेंड में है कि आपका कोई भी ब्लाउज़ हो, अगर वो एल्बो स्लीव्स है तो आप उसमें फ्रिल लगवा सकती हैं, आप उसमें अम्ब्रेला बेल लगवा सकती हैं और आप उसमें एक डिज़ाइनर बेल भी लगवा सकती हैं। देखिए, जैसे कि अगर आपका ब्लाउज़ एकदम पतले कपड़े वाला है ना, सिफॉन वाले कपड़े का जो साड़ी के साथ ही आता है, तो उसमें आप इस तरह का बेल लगवा सकती हैं। तो गर्मियों के लिए इस टाइप के कपड़े के ब्लाउज़ बहुत कंफर्टेबल होते हैं। मतलब जो ब्रॉकेट वगैरह के ब्लाउज़ होते हैं वो उतने गर्मियों में कंफर्टेबल नहीं होते हैं पहनने में, लेकिन ये जो सॉफ्ट मटेरियल के ब्लाउज़ होते हैं ना, ये गर्मियों में भी बहुत कंफर्टेबल होते हैं। और देखिए, आप इस तरह पतला कपड़ा यूज़ करेंगे ब्लाउज़ में और इसके बेल में, तो इसका लुक भी अच्छा आएगा, इसका फाल भी अच्छा आएगा और आपको गर्मी में कंफर्टेबल भी रहेगा। और इसी तरह से ये एक दूसरा डिज़ाइन है। देखिए, इसमें एल्बो स्लीव्स है और स्लीव्स के बाद ये इस तरह से फ्रिल लगाई गई है। यहाँ मैं आपको डाल के बता देती हूँ। ये देखिए, ये एल्बो स्लीव्स के बाद आपको इस तरह से फ्रिल लगानी है। ये एल्बो स्लीव्स यानी यहाँ कोहनी के बाद ये डिज़ाइन आएगा, तो बहुत ही खूबसूरत इसका लुक आएगा। और ये बॉर्डर तो आपकी स्लीव्स में अगर लगा हुआ है तो ठीक, अगर नहीं लगा है तो आप पहले इस तरह की नेट ले लें या कोई भी मैचिंग का कपड़ा ले लें और उसे इस तरह लगवाने के बाद ऊपर से बॉर्डर या लेस लगा दें, तो वो जोड़ भी आपका कवर हो जाएगा और इस तरह आपकी एक डिज़ाइनर स्लीव्स वाला ब्लाउज़ तैयार हो जाएगा। तो देखिए, फ्रंट की साइड से ना इसका इस तरह से लुक आता है। देखिए, ये तो हुआ सिंपल बेल, मतलब सिंगल बेल जो हमने लगाया है। इसी तरह से आप इसमें डबल बेल भी लगवा सकती हैं। और आजकल जो टिश्यू का फैब्रिक चल रहा है ना, ऑर्गेंजा फैब्रिक, उसके आप दो या तीन लेयर लगवा सकती हैं, तो उससे ना आपका ब्लाउज भी डिज़ाइनर हो जाएगा और गर्मियों में कंफर्टेबल भी रहेगा। अब देखिए, अगर आपकी सिंपल साड़ी है तो आप इस तरह का ब्रॉकेट में ब्लाउज़ या बनारसी कपड़े में ब्लाउज़ बनवा सकती हैं, लेकिन डीप नेक में। जैसे कि ये फ्रंट से तो बोट नेक है, लेकिन बैक में ये डीप नेक है और यहाँ पर एल्बो स्लीव्स में हमने इस तरह का ये पफ लिया हुआ है। तो दिखने में ब्लाउज़ कंफर्टेबल भी रहेगा गर्मियों में और स्लीव्स की वजह से इसका लुक भी डिज़ाइनर हो जाएगा।
तो इस तरह आपके अगर बनारसी फैब्रिक या ब्रोकेट का फैब्रिक है तो आप उसमें इस तरह का डिज़ाइन ले सकती हैं। अब देखिए, अगर आपका सिंपल ब्लाउज है तो आप उसकी स्लीव्स में या तो एम्ब्रॉयडरी करा लें तो उसका लुक हैवी हो जाएगा। कई लोग अपने ब्लाउज़ में खुद एम्ब्रॉयडरी भी कर लेते हैं, उसमें मोती लगा लेते हैं या स्टोन लगा लेते हैं और इस तरह ये मैंने गोटा लगाया हुआ है। अगर आपका प्लेन ब्लाउज़ है, डीप नेक का ब्लाउज़ है तो आप सिर्फ स्लीव्स में वर्क कर लें कुछ भी, या तो आप चेन स्टिच कर सकते हैं, गोटा लगा सकते हैं या नग या स्टोन से भी आप डिज़ाइन बना सकते हैं। तो इस तरह आपका ब्लाउज समर सीजन के लिए भी डिज़ाइनर हो जाएगा। अब देखिए, अगर आपके पास नेट का फैब्रिक है तो इस तरह का आप डीप नेक ब्लाउज़ बनवाएं। अगर आप चाहें तो इसमें हाफ नेट हाफ फैब्रिक लेकर भी इसे डिज़ाइन करा सकती हैं और स्लीव्स आप इस तरह की लेंगी तो उसका लुक बहुत ही क्लासी आएगा। तो इस तरह के डिज़ाइनर ब्लाउज के साथ आपकी कोई सिंपल साड़ी भी होगी ना, वो भी डिज़ाइनर लगेगी। अब देखिए, ब्लैक ब्लाउज को आप किसी भी साड़ी के साथ पहन सकते हैं। तो ब्लैक ब्लाउज को आप सिंपल बनवाने के बजाय थोड़ा सा डिज़ाइनर बनवाइए। जैसे कि देखिए, ये जो ब्लाउज है ये सिंपल पफ स्लीव्स का वी नेक का ब्लाउज है, लेकिन इसमें हमने ये एक्स्ट्रा ये जो पैच लगाया है इस तरह से, तो आपको साड़ी वेयर करनी है और उसके ऊपर आपको पल्ला लगाने के बाद इस तरह यहाँ इसे टक करना है। तो देखिए, इस तरह इसका ये लुक हो जाएगा और आप इस तरह के ब्लैक ब्लाउज के साथ है ना कहीं भी कैसी भी साड़ी आप इसके साथ पेयर कर सकते हैं। साड़ी का लुक भी चेंज हो जाएगा और आपकी एक प्लेन साड़ी एक डिज़ाइनर साड़ी में कन्वर्ट हो जाएगी। अब देखिए, अगर आपकी ऑफिस वगैरह में कोई पार्टी है और आप एकदम डिज़ाइनर ब्लाउज चाहते हैं और स्लीवलेस भी नहीं हो, तो देखिए ये स्लीवलेस ब्लाउज के ऊपर इस तरह की स्लीव्स अटैच की गई है। आपने इसके कई पिक भी देखे होंगे। तो ये पहनने के बाद स्लीवलेस भी नहीं लगता और इस स्लीव्स की वजह से इसका लुक बहुत ही स्टाइलिश हो जाता है। और आप किसी भी प्लेन साड़ी के साथ इसे वेयर करेंगे ना तो साड़ी भी क्लासी हो जाएगी और गर्मी के हिसाब से भी ये बहुत ही कंफर्टेबल डिज़ाइन है। अब देखिए, अगर आपकी किसी साड़ी के ऊपर बॉर्डर लगा हुआ है तो आप उस बॉर्डर को पूरे ब्लाउज की स्लीव्स में न लगाते हुए उसका इस तरह से पैच निकाल कर भी चिपका सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैंने ना पूरी स्लीव्स पर उस बॉर्डर को ना लगाते हुए सिर्फ यहाँ ये पैच को चिपकाया हुआ है। ये देखिए, अंदर कोई भी सिलाई नहीं है, सिर्फ पैच को यहाँ चिपका दिया है और वेलवेट का कपड़ा है, बहुत अच्छे से पकड़ लेता है ये। तो देखिए, यहाँ हमने तीन पैच लगाए हुए हैं और बिल्कुल न्यू लुक हो गया है। एकदम दूर से ऐसा लगता है ना जैसे कि एम्ब्रॉयडरी वाली स्लीव्स हो, लेकिन ये सिर्फ पैच चिपकाने से तैयार हो गया है। तो इस तरह आप भी अपनी किसी भी साड़ी के ब्लाउज को बाज़ार से थोड़ी सी लेस लाकर आधा मीटर करीबन, अगर वो बूटे वाली लेस है तो इस तरह आप लगा सकती हैं और ब्लाउज़ को एक नया लुक दे सकती हैं। अब देखिए, स्लीव्स की बात चले और अभी पफ स्लीव्स इतनी चल रही है तो उसे हम नहीं छोड़ सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर आप इस तरह टिश्यू के फैब्रिक से या किसी भी नेट या कोई भी पतला फैब्रिक जो सॉफ्ट, जिसमें से है ना हवा आसपास हो जाए और हमें एकदम से उमस नहीं लगे, उस टाइप का आप कोई भी फैब्रिक ले सकती हैं और इस तरह पफ स्लीव्स बनाएँगी तो ब्लाउज़ गर्मी में भी आपका नया लुक में रहेगा और कंफर्टेबल भी रहेगा। इसी तरह से देखिए ये एक ब्लाउज़ है मेरे पास और इसमें मैंने हाफ नेट और हाफ फैब्रिक लगाया हुआ है और आप देख सकते हैं कि ये नेट भी ट्रांसपेरेंट नहीं है, एकदम डिज़ाइनर नेट है और स्लीवलेस ब्लाउज़ भी नहीं है, सिर्फ कंधे पर ये हल्का सा आपका इस तरह से ये आएगा। और देखिए एकदम डिज़ाइनर लुक है इसका और गर्मी के हिसाब से भी ये बहुत ही कंफर्टेबल है। और यहाँ मैं इसका पिक आपको मेंशन कर दूँगी। इस तरह इसका ये बैक का डिज़ाइन है और इस तरह ये फ्रंट का डिज़ाइन है। और इसी तरह से आप अपने किसी भी ब्लाउज की स्लीव्स पर इस तरह बॉर्डर लगाने के बाद यहाँ बटन लगा सकते हैं। बटन लगाने से भी आपका ब्लाउज़ का लुक चेंज हो जाएगा और देखिए ये इस तरह क्लासी भी लगेगी। अब देखिए मैं जो डिज़ाइन आपको बता रही हूँ वो बिल्कुल नया है। ये देखिए आपका कोई भी सिंपल ब्लाउज़ है ना डीप नेक का, उसमें आपको ये कॉलर लगाना है। जैसे यहाँ मैंने कॉलर लगाई है जो साड़ी में बॉर्डर थी। आप इस तरह का अगर आपकी साड़ी दो कलर की है तो आप उस कलर का कपड़ा ले सकती हैं या आप गोल्डन बॉर्डर ले सकती हैं, लेस ले सकती हैं। तो आपको एक सिंपल पट्टी लगानी है और अगर आप सिलाई करती हैं तो इस तरह से आप खुद भी लगा सकती हैं या आप टेलर से भी लगवा सकती हैं। ये देखिए आपको एक पट्टी बनानी है और फ्रंट से हम इसे इस तरह लगाएंगे, सिर्फ फ्रंट से शोल्डर तक, और बैक में ये इस तरह रहेगी। तो पहनने के बाद इसका लुक बहुत ही अच्छा आता है और एकदम सिंपल आप बने हुए भी अगर आपका डीप नेक का ब्लाउज़ है ना तो उसमें इस तरह का आप डिज़ाइन लगा सकती हैं। तो इस तरह आप अपने ब्लाउज़ की स्लीव्स में लेस का काम कर सकती हैं, आप एम्ब्रॉयडरी कर सकती हैं, आप बूटे लगा सकती हैं, नग या स्टोन चिपका सकती हैं, या आप स्लीव्स में ही डिज़ाइन बना सकती हैं, जैसे कि पफ स्लीव्स है या फ्रिल स्लीव्स है या एल्बो स्लीव्स में बेल लगा सकते हैं हम। तो इस तरह से कुछ डिज़ाइन थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं और ये सारे ब्लाउज़ आप इस समर सीज़न में भी बहुत ही इजीली वेयर कर सकती हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और पेज को फॉलो कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी के साथ वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।